कर्मियों के लिए खुशखबरी जनवरी 2018 में बढ़ सकती है न्यूनतम तनख्वाह। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को न्यूनतम इक्कीस हजार रुपए सैलरी का लाभ जनवरी 2018 से मिल सकता है। इस प्रक्रिया से जुड़े वित्त मंत्रालय के सूत्रों ने यह जानकारी दी है। ऐसे में केंद्रीय कर्मियों को बढ़ी हुई सैलरी के लिए तीन महीने और इंतजार करना होगा। वर्तमान में केंद्रीय कर्मियों की न्यूनतम तनख्वाह अठारह हजार रुपए प्रति माह है। कर्मचारी संगठनों की मांग थी कि सरकार न्यूनतम सैलरी छब्बीस हजार रुपए करे। हालांकि बाद में न्यूनतम सैलरी इक्कीस हजार रुपए करने के मुद्दे पर वित्त मंत्रालय की विसंगति समिति यानी एनॉमली कमेटी एवं कर्मचारी संगठनों के बीच सहमति बन गई। यह कमेटी सितंबर 2016 में कार्मिक विभाग के सचिव के नेतृत्व में गठित की गई थी। समिति व केंद्रीय कर्मचारियों के संगठनों के बीच लगातार वार्ता जारी थी, जिस पर पिछले दिनों अंतिम सहमति बन गई थी। सरकार ने इस कमेटी का गठन न्यूनतम सैलरी पर कर्मचारियों की नाराजगी को देखते हुए उनके प्रतिनिधियों से वार्ता के लिए बनाई थी। पूर्व में सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के आधार पर सरकार ने केंद्रीय कर्मियों की न्यूनतम सैलरी अठारह हजार रुपए तय की थी। यह न्यूनतम सैलरी फिटमेंट फैक्टर के आधार पर लागू की गई थी, जो समान रूप से सभी वर्ग के केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दो दशमलव सत्तावन गुणा है। लेकिन अब निचले स्तर के कर्मियों की सैलरी इक्कीस हजार रुपए हो जाने पर यह तीन दशमलव शून्य गुणा हो जाएगा। सरकार ने कर्मचारी संगठनों की छब्बीस हजार रुपए न्यूनतम सैलरी की मांग को यह कहकर खारिज कर दिया था कि यह वेतन संशोधन के फार्मूला के अनुसार तीन दशमलव अड़सठ गुणा हो जाएगा। वहीं कर्मचारी संगठन अठारह हजार रुपए की सैलरी को अपर्याप्त बता रहे थे और उनका कहना था कि इतनी सैलरी होने पर वे अधिक सैलरी वाली दूसरी नौकरी के लिए प्रयासरत रहेंगे। सातवें वेतन आयोग की सिफारिश पर केंद्रीय कर्मियों का न्यूनतम वेतन सात हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए एवं अधिकतम वेतन अस्सी हजार रुपए से बढ़ाकर दो दशमलव पच्चीस लाख रुपए किया गया है। लेकिन अब निचले स्तर के कर्मियों की सैलरी इक्कीस हजार।